हलो दोस्तों नोश्कार आप सब देख रहे हैं लखनो पसो बाजार चैनल आज हम फिर से आचुके हैं यादो डेरी फार्म पर और यहाँ पर कुछ बेहतरी हैं गाज जो बिक्री के लिए उखलब दें उनका वीडियो हम दिखाएंगे एक गाय के बारे में डिटेल से जानकारी लेंगे तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार जुड़ें तो चैनल को जादा से जादा से जादा से शेयर करें ताकि ज्यादा लोग हमारे चैनल डेरी फ्रम से जूट सके अच्छी गाय के बारे में जानकारी देंगे ऊससे पहले बात करेंगी बिर्जवान भाईय से नवशकार भीया नवाशकार घुए सबसे पहले आपके चैनल की माध्यम से अपने समस्त किसान भाईयों को बहुत-बहुत धन्यवाद और हमारा साधर कुणाम बराबर लगातार जो है फारम पे लोग विजिट कर रहे हैं और दूसरे को जो लोग वीडियो देख रहे हैं नए किसानों को जो है फारम की जानकारी देते हैं कई लोगों से हमें जानने क वीडियो देख रहे हैं उन भाईयों को बहुत-बहुत धन्यवाद जो उनको सही जिसाने दे रहे हैं नए लोगों को देखिए आज के समय में बहुत सारे ऐसे फारम ही है बहुत ऐसे गयाए बेचने वाले लोग हैं बजार है मेला है होट है जहां पर लोग जो है पहुश से उन सभी किसान भाईयों से कहना चाहेंगे कि अपना फारम यादु देनी फारम तर लखनों गुसाईगे अपने पास एक से बिल्कुल बताइंगे अपने पास एक बेहतरी गाये जो आपको मेला हट बजार में नहीं देखने के मिलेंगे वैसी गाये अपने पास फारम पर बहुत ही सुन्दर नई खुपसूरत और दूर वाली अच्छी गाये जो घर में रखने के लिए बेहतरीन उचित हो जैसी अपने पास जो है गाये प्रिपास एक लिए दिए जी अपना अड्रेस पर अपना अड्रेस लखनो गुसाइगंज उत्तर प्रदेस की राध्धानी लट्लो का वेग गुसाइगंज पुलिस चोकी और ब्लॉक से मातरखीन से अपना फार्म पढ़ता है जी जो की यादो देरी फार्म के नाम से लोग जानते है और में रोट की किनारे अपना फार्म पढ़ता है गुसाइग भार अपना कॉंटिक नमबर हमारा सब्सक्राइब कर सकते हैं और फोन कर सकते हैं मंगल वार सोमवार हमारे पास भारी लौट रहते हैं पाकि अन्य आज बुद्वार हैं हमारे पास काफी गाय है के गाय के सामें को दिखाएंगे हम आज इस नए टीन सेड में जो हैं काफी गर्मी हो रही थी और उधर आगे तपन भी महसूस हो रही थी तो इसलिए आज यह सब्सक्राइब करने में लगभग 15 दिन का पुरानी जर्सी है जी सीधी अकदम सांथ सुभाओ की कैसे भी कोई बैड़ जा एक दम इस सांथ की यह दिए सीधी सांथ शांथ आरणों का गया वैस एक दम महीं और पाटी बंदी से बहुरी सांथ आज तब यह बच्चा दिने में लगभग इसका जो है पंदरा दिन का समय है और दूद यह तो अब यह रेट करेंगा इसका दाम जो है वह दो कम पचास हेया रूपए लेगा दो कम पचास है नहीं अर्थालीजार रूपे काफी बहत्रीन काफी भारी वर रिकम गया है यह देख यह और यह प्रणी जरसी है यह उसका बहुत सुद्र यह ब्याद में दुसरा है दूसरे बच्छा करेंगी तो समय कितना लेगी बच्छा यह कर देगी चार से पांच दिन में और देखी इतना भारी बनाए वह देखी चार से पांस दिन का समय लेगी और दूसरे बैत में विच्छा करेंगी काफी बेहतरीन गाये तुम्या दूद की क्या में करते हैं दूद यह भी 14 लिटर करेंगी यह 14 लिटर कर देगी ईख तो इसका क्या रहेगा तो इसका क्या रहेगा यह 25000 रुपे की चुटी और जार वे काफी बहुत ज्यूर से बहुत जूर्दार है देखिए यह आप लोगा आप लिए पहली बिच्छी है सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह देखे और रेट करेंगा इसका 45,000 रूपए 45,000 रूपए यह देखे मात्रब 45,000 रूपए पहला चार दाथ की पच्छी थी अब पुरा भार आई है अभी भी सोड़ा समय लेगी बहुत अच्छी बच्छी आ है तो इसे दूद्द की के हमेद करते हैं दूद्द 12 लिटर करेंगे आराम से यह देखें और दूद 12 लिटर आराम से कर देगी तो रेट के रहे हैं इसका रेट इसका जो है पैसाथ हजार रूपए यह देखें मात्र 55,000 रूपए मिल लगी काफी बहतरी न काफी भारी वरकम सुन्दर गाए यह देखें पहला बच् दूसरी बार बच्च करेंगे समय कितना लेगी समय कर देगी तो इस दूद करेंगी 16 17 लिटर 16 17 लिटर दूद कर देगी यह दिखें। तो और यह रेट के रहा है साथ हजार रुपए तो आज़गा है तिक ना अच्छा पना एक वत्री मिल रुपए को लिए पर सता का समय लेगी और बेहीं और अच्छा आपर है यह काफी संधर काफी हाइडधार काफी भारी बर कम गया और इससे दूद क्यों में इत बताये त सबाइट कि सब्सक्राइब काफिक हैं कारी ना allora काफिक बारी वरकम गायी धिकरेगे और सियस्थि पन मुष्णाय के घृफ चक्र सकते हैं लंबा ही चक्र सकते हैं वी यह तो दान की बचिया भी जो आज को में लेटे हैं गो ellas अब कर शेचासी हजार रुपए लगे मुएं अपने पास बच्चिया बच्चिया को जनम देशने बयात में इस बारा किलो तयार है बारा बजने बारा बढ़ें जियु बना रहे है तो इससे दूद बढ़ेगी कुछ या दूद बढ़ेगी 14 लिटर दूद करेंगी 14 लिटर दूद करेंगी देशने बियात में बहुत सीधी बहुत बैठी नगा है यह देखिये आडर देखी किना अच्छा बनाएँ तो यह देखते हैं इसकी क्या टेवले भी है एक महिने बाद बच्चा करेगी प्रेगनेंट है दो दात की पहली बच्चिया यह कान कॉल्टी देखे तो एक दा मुझ के आगे जा रहे हैं जी और सींग भी पूरा रडार चोटा सींग जी और चोटा आखिक्तम जी बच्चिय हैं और बच्चया यह एक महिने का समय करतें तो चैप लिए पहली बार में यह देखतें आप लोग अगली बचच्चिया पहली बच्चया और यह राती को जनमी है राते को बच्छड़े को जनम दिया और यह लुद निकालने में एकदम सीधी है तो इसे दूद की क्या अमेद करते हैं रही है लगवग चादा लीटर दूद कर देगी इस दूद कर देगी और बच्छड़े को जनम दिया है अभी साम को यह बच्छे को जनम दिया यह देखें काफी बहते ही नाउडर बनाए होगे यह दिखें नई बच्छिया है लंबे समय और यह रेट के रहेगा इसका वेट इसका विए पैतालीस जार पैतालीजा रुपे यह देखें पैतालीजा रुपे मिली काफी सुन दर यह देखें पैतालीजा रुपे में यह देखें अगली गया तो यह दूद करते हैं दूद करेगी नौदास लिटर नौदास लिटर दूद कर दोनों टाइम में यह देखें प्योड साहिवाल है और ब्यात में कौन सबता है पहली बच्छी आभी दो दात की पहली बच्छी है बच्छी को जनम जिया भी साम को ही और नौदस लिटर दूद आराम से कर देखें और ऐसा कुछ अपने पास कोई ऐसा वीडियो आप नहीं देखेंगे जिसमें किसी गाय सभी का टाइम से मिल्किंग हो जाता है जी पहली पर रेट किया रहेगा इसका रेट बच्छी का जो है क्यावन हजार रुपे रहेगा क्यावन हजार रुपे यह देखें तो यह कुछ इतनी गाया विक्री के लिए प्लब्ध है और बाकि आगे जो है मंगलवार को सुमवा दोनों मंगलवार को देखने हो लेगी यह जय अपने पास यह दस गय फिकरी के लिए उपलब्ध है जी रात को अपने पास श्त्हाइ सफ्थाई की गया था जी और सभी आज यह तो कोई गयासा नहीं था कि जो है कि किसी में कोई क्वाल्टी की समी रही हो जी सभी अपने अधिकतर तो दात में हैं और नसल क्वाल्टी में सभी विस्तरी में दूद वाली गाय है और आगे भी ऐसे ही दूद वाली गाय अपने पास जोड़दार अच्छी बचणियां आती रहेंगी तो इस बार मंगलवार को किसानी का समय चल रहा है अपने किसान भाई जो है संख्या कम कर दी गई है और आगे जैसे ही खेती का काम खत्म होता है पचास प्रस रहें लेगे जिए और तीस पैटिस जाय भी आ रहे हैं तो कम नहीं आघे हैं काफी माने की पड़ रही गाये बेहां किसान मंगलवार को हमारे कितने भी किसान भाई आजाए उनको सभी को गाय हम उपलब दिकर आते हैं और आगे भी उपलब दिकर आते रहेंगे जी तो चलिए विये देखकें कुछ इतनी गाय जो मैंने आप लोगों को दिखाई काफी बैहतरी हैं सबी गाय थी पहले दूसरे में और काफी सुननदर बच्छिया थी और अगर आप लोगों को बुद धन्मा